B.Sc Part-II। आज हम zoology paper second endocrinology and ethology के अंदर और Cellular Receptors या कोशिकीय ग्राही पे बात करेंगे। इस Cellular Receptors ई लेक्चर में बेसिकली हम कोशिकीय ग्राहियों से क्या समझते हैं, उन्हें हम किस प्रकार से डिफाइन करते हैं, Cellular Receptors के कौन-कौन से प्रकार होते हैं, टाइप्स होते हैं, मीन्स Extracellular और Intracellular प्रकार के जो रिसेप्टर्स हैं उन पे बात करेंगे। और लास्ट में जो सेलुलर प्रकार के रिसेप्टर्स होते हैं उनका रेगुलेशन किस प्रकार से किया जाता है, उनका नियमन किस प्रकार से किया जाता है, इस पे चर्चा की जाएगी। और इससे पहले जो है वो आपको वेरियस प्रकार के जो है वो हार्मोन, वेरियस प्रकार के जो न्यूरोट्रांसमीटर्स होते हैं उन न्यूरोट्रांसमीटर्स के ऊपर जो है वो डिस्कस किया था। तो ये जो न्यूरोट्रांसमीटर्स होते हैं, ये जो हार्मोन्स होते हैं, यही जो है वो एक प्रकार से जो सेलुलर प्रकार के रिसेप्टर्स होते हैं उनके लिए एक्सटर्नल मॉलिक्यूल का काम करते हैं, लिगेंड का काम करते हैं। तो आज हम ये देखने वाले हैं कि जो लिगेंड और सेलुलर प्रकार के रिसेप्टर्स हैं उनके अंदर किस प्रकार से इंटरेक्शन होती है। तो रिसेप्टर्स की अगर हम बात करें, रिसेप्टर की अगर डेफिनेशन की बात करें तो रिसेप्टर को इस प्रकार से जब वो डिफाइन किया जा सकता है that receptors are protein molecules inside the target cell और its surface that receives a chemical signal. यानी हम रिसेप्टर या ग्राही जो है वो ऐसे प्रोटीन मॉलिक्यूल को कहते हैं जो टारगेट सेल के अंदर पाए जाते हैं या फिर जो टारगेट सेल होती है उसके सरफेस के ऊपर पाए जाते हैं। और एक जो केमिकल सिग्नल आता है, एक रासायनिक प्रकार का जो संकेत आता है, उस संकेत को प्राप्त करने का काम करते हैं। ऐसे प्रोटीन मॉलिक्यूल को हम क्या कहते हैं, रिसेप्टर्स कहते हैं। Chemical signals are released by signaling cells in the form of small, usually volatile or soluble molecules called ligands. Ligands से हम क्या समझते हैं कि लिगेंड एक प्रकार के जो है वो केमिकल सिग्नल होते हैं, रासायनिक प्रकार के संकेतन अणु होते हैं जो सिग्नलिंग प्रकार की सेल्स होती हैं उनके द्वारा उनको रिलीज किया जाता है। और किस फॉर्म में किया जाता है, वो जनरली स्मॉल या छोटे प्रकार के वोलेटाइल और सोल्यूबल प्रकार के मॉलिक्यूल्स होते हैं जिन्हें हम लिगेंड्स कहते हैं। और ये जो लिगेंड्स होते हैं, इन लिगेंड्स के अंदर हम कई प्रकार के जो बायोमोलिक्यूल हैं उन बायोमोलिक्यूल को जो वो इंक्लूड करते हैं। उसमें हार्मोन हो सकता है, न्यूरोट्रांसमीटर हो सकता है, साइटोकाइनिन हो सकता है, या फिर कोई दूसरे प्रकार का जो वो केमिकल मॉलिक्यूल जो वो लिगेंड के रूप में बिहेव कर सकता है। A ligand is a molecule that binds another specific molecule, in some cases delivering a signal in the process. तो ये जो प्रोसेस पाई जाती है उस प्रोसेस के अंदर लिगेंड क्या करता है, एक मॉलिक्यूल की तरह जब बिहेव करता है और दूसरा जो स्पेसिफिक प्रकार का मॉलिक्यूल होता है जो सेल मेम्ब्रेन के अंदर पाया जाता है या साइटोप्लाज्म के अंदर पाया जाता है उसके साथ में जो है वो बाइंड होकर और एक प्रकार की जो सिग्नल प्रोसेस होती है उसको डिलीवर करने का काम कर और।
Ligands can thus be thought of as signalling molecule या हम ये भी कह सकते हैं कि जो लिगेंड होता है वो एक प्रकार से संकेतन अणु का काम करता है, सिग्नलिंग मॉलिक्यूल का काम करता है। Ligands and receptors exist in several varieties. However, a specific ligand will have a specific receptor that typically binds only that ligand. तो जितने भी प्रकार की टारगेट सेल्स होती है उन टारगेट सेल के अंदर और अनेकों प्रकार के लिगेंड्स जो है वो कार्य करते हैं, उनके लिए अनेक अनेकों प्रकार के रिसेप्टर्स जो वो पाए जाते हैं। लेकिन फिर भी जो है वो एक पर्टिकुलर प्रकार के लिगेंड के लिए जब वो एक पर्टिकुलर प्रकार का जो है वो रिसेप्टर होता है और वही उसके साथ में जो है वो बाइंड हो सकता है। तो रिसेप्टर्स जो होते हैं उनको हम जो है वो दो ब्रॉड कैटेगरीज के अंदर जो है वो डिवाइड कर सकते हैं। पहले प्रकार के जो रिसेप्टर्स हैं उनको हम इंटरनल रिसेप्टर्स कहते हैं, जो टारगेट सेल का साइटोप्लाज्म है उस साइटोप्लाज्म के अंदर पाए जाते हैं। दूसरे प्रकार के जो रिसेप्टर्स हैं उनको हम जो है वो एक्सटर्नल रिसेप्टर्स कहते हैं, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर पाए जाते हैं या जो सेल मेम्ब्रेन होती है उस सेल मेम्ब्रेन के अंदर पाए जाते हैं। तो पहले प्रकार के कहलाते हैं इंटरनल रिसेप्टर्स, अर्थात जो साइटोप्लाज्म में पाए जाते हैं। Internal receptors, also known as intracellular or cytoplasmic receptors, are found in the cytoplasm of the cell and respond to hydrophobic ligand molecules that are able to travel across the plasma membrane. यानी इंटरनल प्रकार के जो रिसेप्टर्स हैं उनको हम दूसरे रूप में जो है वो Intracellular प्रकार के रिसेप्टर उनके रूप में भी जान सकते हैं। इसके साथ साथ जो है वो साइटोप्लाज्मिक प्रकार के रिसेप्टर्स हैं उनके रूप में भी जान सकते हैं। और ये जो है वो बेसिकली साइटोप्लाज्म के अंदर पाए जाते हैं। और जो हाइड्रोफोबिक प्रकार के लिगेंड होते हैं, जो लिगेंड मॉलिक्यूल्स होते हैं, उनके लिए जो है वो एक प्रकार से ये रिसेप्टर का काम करते हैं। So once inside the cell many of these molecules bind से जो इंटरनल प्रकार के रिसेप्टर्स होते हैं वो मैसेंजर आरएनए सिंथेसिस है उसको जो है वो रेगुलेट करने का कार्य करते हैं। तो जब एक लिगेंड जो है वो इंटरनल रिसेप्टर को बाइंड करता है तो उसका जो शेप होता है उस शेप के अंदर चेंज होता है। वो चेंज क्या करता है, जो डीएनए बाइंडिंग जो साइट होती है उन डीएनए बाइंडिंग साइट को जो है वो इंड्यूस करने का काम करता है। और इससे क्या होता है कि लिगेंड रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बनता है। ये लिगेंड रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स जब वो क्या है न्यूक्लियस के अंदर जाता है और उसके बाद में डीएनए के जो स्पेसिफिक प्रकार के रीजन्स होते हैं उनके साथ में बाइंड होकर जो है वो मैसेंजर आरएनए जो है उस मैसेंजर आरएनए के प्रोडक्शन को प्रमोट करने का काम करते हैं। और ये मैसेंजर आरएनए के स्पेसिफिक प्रकार के जो जीन्स होते हैं उनके द्वारा जब वो ऑपरेट होते हैं। तो ये देखिए एक डायग्रामेटिक प्रकार का व्यू है जहाँ पर आपको जो है वो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन दिखाई दे रही है, भीतर की तरफ जो है ये लाइट पिंक कलर का जो है वो साइटोप्लाज्म है और इसके अंदर देखिए आपको जो है वो Intracellular प्रकार का रिसेप्टर जो है वो दिखाई दे रहा है। तो यहाँ देखिए ये जो है वो सिग्नलिंग प्रकार का मॉलिक्यूल आता है जिसे हम लिगेंड कहते हैं। ये एक जो है वो हार्मोन भी हो सकता है और या फिर जो है वो एक न्यूरोट्रांसमीटर हो सकता है या कोई दूसरे प्रकार का बायोमोलिक्यूल होता है। तो ये जो है वो साइटोप्लाज्म के अंदर एंटर होके और जो Intracellular प्रकार का रिसेप्टर है उसके साथ में बाइंड होता है। फिर ये जो लिगेंड और रिसेप्टर प्रकार का जो कॉम्प्लेक्स बनता है ये क्या काम करता है, न्यूक्लियस के अंदर एंटर होता है और जो डीएनए होता है उस डीएनए से जो है वो वेरियस प्रकार के मैसेंजर आरएनए के प्रोडक्शन को प्रमोट करने का कार्य करता है। दूसरे प्रकार के जो रिसेप्टर्स होते हैं उनको हम Extracellular Receptors कहते हैं और इन्हें भी हम जो है वो दूसरे नामों से जानते हैं, जैसे सेल सरफेस रिसेप्टर के नाम से जानते हैं या मेम्ब्रेन रिसेप्टर के नाम से जानते हैं या ट्रांस मेम्ब्रेन रिसेप्टर के नाम से जानते हैं, या फिर हम इनको कभी-कभी जो है वो एक्सटर्नल प्रकार के रिसेप्टर्स भी कह देते हैं क्योंकि ये साइटोप्लाज्म से बाहर पाए जाते हैं, इसलिए क्या कहलाते हैं, एक्सटर्नल रिसेप्टर्स कहलाते हैं। तो ये भी जो है वो बेसिकली जो है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर पाए जाने वाले जो एक प्रकार के ग्राही अणु होते हैं, एक प्रकार के रिसेप्टर्स होते हैं जो प्रोटीन मॉलिक्यूल रूप में बिहेव करते हैं और साथ ही साथ जो Extracellular प्रकार के मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको बाइंड करने का काम करते हैं। इसके साथ साथ जो है वो एक स्पेशलाइज प्रकार की जो इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन होती हैं उनके रूप में ये पाए जाते हैं और जो सेल और Extracellular प्रकार का जो स्पेस होता है उन दोनों के बीच में कम्युनिकेशन का काम करते हैं, उनके बीच में संचार का काम करते हैं। तो इस डायग्रामेटिक व्यू में हम देख सकते हैं कि एक जो लिगेंड होता है वो मेम्ब्रेन जो रिसेप्टर है उसके साथ में बाइंड होता है और बाइंड होने के साथ बाद में Intracellular प्रकार के जो रिस्पॉन्सेज होते हैं उनको इंड्यूस या इन्फ्लुएंस करने का कार्य करता है। तो Extracellular प्रकार के जो रिसेप्टर्स होते हैं उनके अंदर देखिए क्या-क्या विशेषताएं हमें जो वो देखने को मिलती हैं। Extracellular प्रकार के जो मॉलिक्यूल्स हैं जैसे हार्मोन हैं, न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं, साइटोकाइनिन्स हैं, ग्रोथ फैक्टर्स हैं, सेल एडहेजन मॉलिक्यूल्स हैं या दूसरे प्रकार का जो न्यूट्रिएंट होते हैं वो Extracellular प्रकार के जो है वो मॉलिक्यूल के रूप में काम कर सकते हैं। या Extracellular प्रकार के रिसेप्टर उनके साथ में बाइंड हो सकते हैं। तो ये क्या करते हैं, they react with the receptor to induce change in the metabolism and activity of cell. तो सेल का जो मेटाबॉलिज्म होता है, वो जो एक्टिविटी होती है उसे जो है वो इंड्यूस करके और उसके अंदर परिवर्तन लाने का काम जो है ये Extracellular प्रकार के मॉलिक्यूल्स करते हैं। So in the process of signal transduction ligand bind affects a cascade chemical changes through the cell membrane. तो जो सेल मेम्ब्रेन होती है उसके अंदर एक प्रकार के जो केमिकल चेंजेज हैं उनका एक जो है वो सोपानवत जो है वो प्रोसेस पाई जाती है, कैस्केडिंग प्रकार की प्रोसेस पाई जाती है जिसके द्वारा ये सेल के मेटाबॉलिज्म और उसकी एक्टिविटी को इन्फ्लुएंस करने का कार्य करते हैं। तो Extracellular प्रकार के जो रिसेप्टर्स हैं या जो सेल सरफेस प्रकार के रिसेप्टर्स हैं उनको हम किस प्रकार से क्लासीफाई कर सकते हैं? तो बेसिकली उनकी जो नेचर होती है उस नेचर के आधार पर हम जो है वो तीन श्रेणियों के अंदर और Extracellular या जो सेल सरफेस प्रकार के रिसेप्टर्स हैं उनको क्लासीफाई कर सकते हैं। तो ये तीन कैटेगरियां कौन-कौन सी पाई जाती है? पहली जो है वो आयन चैनल लिंक प्रकार के रिसेप्टर्स कहलाते हैं, दूसरे जो है वो जी प्रोटीन लिंक्ड रिसेप्टर्स कहलाते हैं और तीसरे जो है वो एंजाइम लिंक्ड रिसेप्टर्स कहलाते हैं। तो ये तीन टाइप जो है वो सेल सरफेस रिसेप्टर्स के या Extracellular Receptors के जो है वो पाए जाते हैं। तो देखिए इनसे हम क्या समझते हैं।
आयन चैनल लिंक्ड प्रकार के जो रिसेप्टर्स होते हैं वो जो है उनके अंदर आयन चैनल पाए जाते हैं, जो खास तौर से एनाइन और कैटाइन प्रकार के जो धनायन और ऋणायन प्रकार के आयन होते हैं उनके लिए फैसिलिटेशन का काम करते हैं। तो ये एक जो है वो लार्ज फैमिली होती है रिसेप्टर्स की, और जो ट्रांस मेम्ब्रेन प्रकार की प्रोटीन होती है उसके रूप में ये पाए जाते हैं। और इसके साथ साथ इनके द्वारा जो सिग्नलिंग प्रकार की प्रोसेस होती है वो फास्ट प्रकार की या रैपिड प्रकार की होती है। इन्हें हम जो है वो दूसरे रूप में जो है वो लिगेंड गेटेड आयन चैनल भी कहते हैं, क्योंकि जो लिगेंड होते हैं उन लिगेंड या बायोमोलेक्यूल के लिए जो है वो ये गेट का काम करते हैं, इसलिए हम क्या कहते हैं लिगेंड गेटेड आयन चैनल भी कहते हैं। और इसके साथ में जो न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं वो न्यूरोट्रांसमीटर के द्वारा इन लिगेंड गेटेड आयन चैनल को या जो आयन चैनल लिंक्ड प्रकार के रिसेप्टर्स होते हैं उनको कंट्रोल किया जाता है। और the opening and closing of ion channel is controlled by neurotransmitter, जो तंत्रिका प्रेषी प्रकार के पदार्थ होते हैं उनके द्वारा इनको कंट्रोल किया जाता है। ये देखिए एक आयन चैनल लिंक प्रकार का रिसेप्टर है, तो इसके अंदर हम देख सकते हैं कि ये तो जो है वो एक प्रकार की जो है वो ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन आपको दिखाई दे रही है, जो एक यहाँ पर रिसेप्टर कहलाता है या एक यहाँ पर जो है वो ग्राही कहलाता है। और ये देखिए जो है वो सिग्नलिंग प्रकार का मॉलिक्यूल है जिसके द्वारा जो है वो सेल के अंदर सिग्नल दिया जाना है। तो ये जब सिग्नलिंग प्रकार का मॉलिक्यूल है, इसे सिग्नलिंग मॉलिक्यूल का इस रिसेप्टर के साथ में बाइंडिंग होता है, इसके साथ में जब ये एक कॉम्प्लेक्स बनाता है तो अंदर से जो है वो कुछ आयन जो है वो बाहर जाते हैं और बाहर से कुछ आयन जो है वो अंदर आते हैं। तो इस दौरान जो है ये चैनल क्या है, या तो खुलता है या बंद होता है। तो इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, आयन चैनल लिंक प्रकार के रिसेप्टर्स कहते हैं। दूसरे प्रकार के जो सेल सरफेस रिसेप्टर्स होते हैं उनको हम जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर्स कहते हैं। ये भी एक प्रकार की जब वो इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन होती हैं जिनके अंदर जो है वो कई जो है वो ट्रांस मेम्ब्रेन हेलिसेज पाई जाती हैं, कुंडलियां पाई जाती हैं। तो ये रिसेप्टर्स जो है वो क्या करते हैं कि जो जी प्रोटीन है उस पर आधारित होते हैं और कोई भी प्रकार का लिगेंड जब इन पे आके बाइंड होता है तो एक Intracellular प्रकार की जो सिग्नल प्रोसेस होती है वो शुरू हो जाती है। तो ये देखिए एक जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर्स को जो है वो शो करता हुआ एक डायग्रामेटिक व्यू है। तो यहाँ पे जो पहला डायग्राम उसमें देख सकते हैं कि ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इसके अंदर जब वो जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर्स पाए जाते हैं तो लिगेंड जो है वो इस प्रोटीन के साथ में आकर जब वो बाइंड होते हैं और बाइंड होने के साथ साथ ही अंदर ही अंदर जो जीटीपी है वो जीटीपी जीडीपी के अंदर कन्वर्ट होती है और उसके बाद में इस ऊर्जा के, इस एनर्जी के द्वारा जो है वो सेलुलर प्रकार के जो रिस्पॉन्सेज हैं वो सेल के अंदर जो है वो एकम्प्लिश किए जाते हैं। तीसरे और अंतिम प्रकार के जो सेल सरफेस रिसेप्टर्स होते हैं उनको हम एंजाइम लिंक्ड रिसेप्टर्स कहते हैं, जो या तो जो है वो एंजाइम होते हैं या फिर जो है वो डायरेक्टली एक्टिवेट एसोसिएटेड एंजाइम, या जो है वो सीधे सीधे तौर से जो है वो संबंधित प्रकार के एंजाइम होते हैं।
These are typically signal single pass transmembrane receptors. तो ये केवल जो है वो एकल पास जो है वो ट्रांसमेम्ब्रेन जो है वो प्रोटीन्स होती हैं विद एंजाइमेटिक कंपोनेंट जिसके अंदर एंजाइम पाया जाता है, और ये जो है वो हमेशा Intracellular प्रकार का होता है या अंतःकोशिकीय प्रकार का होता है। तो जो कई प्रकार के एंजाइम लिंक्ड प्रकार के रिसेप्टर्स हैं वो प्रोटीन काइनेज से संबंधित जो है वो होते हैं। ये देखिए एक एंजाइम लिंक्ड प्रकार का रिसेप्टर है जिसके अंदर आप जो है वो दो अलग-अलग प्रकार के एंजाइम लिंक्ड रिसेप्टर्स देख सकते हैं। एक आपको ये जो लेफ्ट साइड है उसके अंदर जो है गुआनाइलेट प्रकार की जो साइक्लेज एक्टिविटी है उसको जो है वो शो किया गया है। राइट साइड के अंदर जो टायरोसिन काइनेज प्रकार का एंजाइम है उसकी जो एक्टिविटी है उसको शो किया गया है। तो टायरोसिन काइनेज प्रकार की जो एक्टिविटी होती है वो nerve growth factor, platelet derived growth factor इनके अंदर जो है वो देखने को मिलती है। तो हम ये कह सकते हैं कि इन प्रकार के रिसेप्टर में जब कोई लिगेंड जो है वो एक्सटीरियली बाइंड होता है तो साइटोप्लाज्म की ओर पाए जाने वाली जो साइक्लेज प्रकार का एंजाइम होता है उसके अंदर चेंज होता है और उस चेंज से जो है वो एक प्रकार का साइक्लिक एएमपी बनता है। वो साइक्लिक एएमपी आगे जो है वो Intracellular प्रकार के जो रिस्पॉन्सेज होते हैं उन Intracellular प्रकार के रिस्पॉन्सेज के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। रिसेप्टर का रेगुलेशन किस प्रकार से किया जाता है तो इस रिगार्डिंग भी जो है वो कई प्रकार की थ्योरी जो है वो फोर फुट की गई है। तो उसमें ये देखा गया है कि जो सेल्स होती हैं वो सेल्स रिसेप्टर को कई प्रकार से रेगुलेट करने का काम करती हैं, उनका नियमन करने का काम करती हैं। तो सेल्स जो है वो इंक्रीज भी जो है वो रिसेप्टर को कर सकती हैं, डिक्रीज भी कर सकती हैं। डिपेंड ये करता है कि सेल को किस प्रकार की जो है वो नेसेसिटी की या किस प्रकार की आवश्यकता की। इसके साथ साथ जो है वो एक पर्टिकुलर प्रकार का जो हार्मोन होता है या जो न्यूरोट्रांसमीटर होता है उसके लिए भी जो है वो सेल इंक्रीज या डिक्रीज जो है वो रिसेप्टर्स को कर सकती हैं। तो एक प्रकार की ये लोकल एक्टिंग प्रोसेस होती है जो फीडबैक मैकेनिज्म के द्वारा जो है इसे कंट्रोल किया जाता है। Then इसके साथ साथ जो है वो changes in the receptor conformation such that binding of the agonist does not activate the receptors. तो अगर जो है वो कोई विपरीत प्रकार का या जो एगोनिस्ट प्रकार का मॉलिक्यूल होता है वो मॉलिक्यूल जो है वो अगर रिसेप्टर के कन्फॉर्मेशन में चेंज करता है तो फिर रिसेप्टर जो है वो एक्टिवेट नहीं होता है, उसे जो है वो सक्रिय नहीं होता है। So this.